आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने प्रिवार इस्टेडी 58 के अंदर श्वागते और आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कक्सा बारा इतियास जिसे कि जो आपकी क्वीज सीरीज है जो 25 सितंबर से एक अक्टम पर तक है उसको सोलिसन करने का प्रियास करेंगे इसमें कुल आठ क्यूसन उस आठ क्यूसन के हम आंस्वर को यहां पर सोलिसन करने का प्रियास करेंगे तो वीडियो को अच्छा लगे तो like, comment, share जरूर करें इसके अलावा आपको ये बताना चाहूंगा कक्सा 12 का संपोर्ण कॉर्स आपके इसी study 58 चैनल के उपर available है वहां से आप देख सकते हैं सभी अध्याओं को विश्थर रूप से आप समझ सकते हो अब इसमें पहला क्यूसन हम देखेंगे कि किस सताब्दी इसापूरों में उप महादीपों में कई नगे नगरों का विकास हुआ यानि ये जो आपका जो बुक्स है जो अधैसिंग का आपका दो है अधैसिंग का दो के अंदर एक आपका सब पॉइंट है नगर एवं व्यापार उससे ये रिलेटेड है वहां से सम्मदित ये आपकी आपर क्यूसन दियेगे यह उप महादीपों का मतलब जो भारत की बात हो रही है तो क्या चोती सताब्दी सापूर में पांच्छी सताब्दी सापूर में पहली बार नगरी करण हरपा सब बेता की समय हुआ था और दूसरी बार इसमें नगरों का विकास हुआ था हलाकि ये नगर जो विबिन जो उसमें मुखे रूप से हमें 16 जनपत देखने को मिलते इनकी जो राजदानिया हुआ करते थे जैसे पाटली पुत्र है जो चमपा है या फिर माथूरा है या फिर उजयनी है पाटली पुत्र है तो ऐसे विबिन जो नगर थे जो महाजनपत थे इनकी या हम कह सकते हैं बड़े बड़े जो राज़े थे उनकी राज़दा नहीं हुआ करते थे अगला कि उसने उजयनी कहां इस्तित जैसा अभी सी के बारे में बात किते उजयनी जो वर्तमान में मद्य प्रदेश का जो उजयने उसको प्राड़म में उजयनी कहते थे ठीक है तो ये कौन से जैसे भूतल मारग पर भूतल का मतलब जमीनी मारग आपको यहाँ पर समझना है जमीनी मारग और नदी मारग यानि जो जल मारग है ये इसको भूतल के सकते हैं इस्तिल मारग और नदी मारग यानि जल मारग और हिमाले जो पहाड़ी रास्ते वाला मारग या इन में से कोई नहीं तो आपको सई जबाब देना है तो हम देखते हैं उजेनी कहा हैं क्या हिमाले के मारग पे नहीं ये तो मद्धे भारत के अंदर इस्तिते हैं तो क्या ये नदी के किनारे हैं नहीं नदी वाला मारग नहीं तो फूतल यानि इस तल मारग से ये क्या हुआ है जुड़ा हुआ जो कि पाटली पुतर देखते है अभी लेकों में किसका उलेक मिलता है क्या उसमें व्यापारियों की जानकारी मिलती है क्या राजाओं के राज व्यवस्ता की जानकारी मिलती है वस्त्वों की जानकारी है अफ्रुकत है सभी तो इनका यही सही होगा यानि इन सभी की जानकारी है हमें खुदाई से जो भी लिग मिले उन से मिलती है यानि व्यापारियों के बारे में भी जानकारी मिलती है राजाओं के राजी की ववस्ता के बारे में जानकारी मिलती है और वस्तवों की भी जानकारी होती जो व्यापार से सम्मंदित हुआ करती थी अगला जो हम क्यूसन है वो है रोमन समराजी में किन चीजों की मांग बढ़ी थी ये क्यूसन पूछा कि रोमन समराजी क्या मसालों की मांग बढ़ी कपड़े जड़ी बूटियां उप्रिक सबी तो इसका उप्रिक सबी होगा आता था जिससे भारत की आर्थिक सम्रदी भी बड़ी थी अगला जो क्यूसर ने यहां पर जो दिया कि खरोष्टी लिपी कहां पाएगी मिसर के अभिलिकों में चीन के अभिलिकों में यह इनमें से कोई नहीं देखो यहां पर थोड़ा सा यह समझने की वाली बात है जो खर भी लेखते हैं वो इस खरोष्टी लिपी के अंदर लिपी बड़ करवाएते हैं ठीक हैं तो यह वाले जो खरोष्टी लिपी वाले जैसे सारे कुना वाला हम देख सकते हैं यहां फिर वाले जो पच्छी में वाले तो यहां पर प्राप्त हुए हैं और ऐसे ही कुछ सिख कि हम हिंद युनानी सासकों के मिलते जो भी वो भी दो बासा में युनानी और जो ख्रोष्टी लिपी है उसके अंदर लिखे गए तो इससे रिलेटिड जो उत्तर होगा वो होगा युनान के अभी लिखों में किसका वैसे ये कोई डारेट नहीं है लेकिन थोड़ा सा हम इस फैल पी पाई जाते ह्ति तो हम यहां पर युनान के अभिलिकों से इससे सम मन्दित करशकते हैं आगला जो किूसर ने में किस अमराठ असुकों ने अपने सासन के कितने वर्षों में कि अ बाते हैं तो राक्यूसन आप देखो इसी टाइप से बनाए जा रहे तो मैं कोई कमेंटों नहीं करूँगा लेकिन आप कौन से वर्ष में यहाँ पर पूचा तो यह जैसे यह भी गलत प्रिंट हो अच्छ है वर्ष होना अच्छ है साथ वर्ष आट वर्ष नो वर्ष तो असोक ने ज उसके बाद उसने आज इविन कभी भी युद्ध नहीं किया था समराड असोक के अभीलिकों में क्या ऐसा है जिससे उन्हे जनता की हर प्रेसानी का पता चलता है उनके कारियों की कारण उनके सलाकारों की कारण या उनकी राजविस्ता क्या इन में से कोई नहीं तो उनकी तो असुक ने एक ऐसी परजा तेसी राजविवस्था की स्थापना की थी जिसके माद्यम से उसे जनता की हर प्रेशान यानी जनता की हर दुख दर्दे उस दुख दर्द की जानकारी उसको क्या होती थी असुक को प्राप्त होती थी और उसका निराकन भी वो हातो आत करने क प्रियास करता था इसके लिए उसने युक्त राज्योक आधी जो महत पुन आधिकारी हुआ करते थे उन आधिकारियों की उन्होंने नियुक्ति कर रखी थी अगला जो क्यूसने पिए दसी का क्या अर्थ है यह अंतिम क्यूसने क्या वो जिसके देखने जिसके दर्शन सुन्दर हो जो बहुत प्रिय हो जो बिल्कुल सुन्दर नहीं हो सकता अब जो बिल्कुल सुन्दर भी नहीं हो सकता अब जो बिल्कुल सुन्दर भी नहीं हो सकत जिसको मैंने आपके सामने सोल करवाया था असा करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक कमेड शेयर जरूर करें धन्यवाद